आलू के पराठे किसको पसंद नहीं आते हैं, लेकिन मज़ा तबी आता है जब फुले फुले और क्रिस्पी बने हों तो आए आज बनाते हैं आलू के पराठे जो बिल्कुल फुले फुले और क्रिस्पी बने होंगे Hello Everyone, मेरे चैनल Meal Palace में आपका स्वागत है अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, चलिए बनाते हैं हम आलू के पराठे, अब आलू हमारे उबल गए हैं, आलू हमने छील लिए हैं, अब आलू में जो मसाला पड़ेगा, धनिया पावडर, लाल मिर्चे पावडर, अमचूर पा आप इसको हाथों से मैस करिए, कद्दू कस मत करिए, वरना ये पानी छोड़ देते हैं, आलू के पराठे जब भी बनाने हो, तो आलू जब उबाल के छिल लेंगे, तो उसको 10 मिनट के लिए रेष्टे के लिए छोड़ दीजेए, क्योंकि जब ठंडे आलू होते हैं, तो प्याज प्याज खाना है, तो यहाँ पर इस पॉइंट पर प्याज डाल सकते हैं, अब इसको हम मिक्स कर देंगे, अच्छे से, अब यहाँ पर इसको हम मिक्स कर लेंगे, चम्मज से भी कर सकते हैं, हाथ से भी कर सकते हैं, और जो थोड़ी सी आलू में गाठ हैं, इसको हम ऐसे चम्मज से दबा देंगे, देखें, यहाँ पर आलू को हमने बहुत अच्छे से मैस कर लिया है, चम्मज से, इसका एक डो त्यार कर लिया हमने इसको हमें खट्टा कर लेंगे अब हम अपना आटा त्यार करते हैं यह देखिए इस तरह का बन गया है अब यहां पर मैंने गेहूं का आटा ले रखा है इसमें हम थोड़ा सा रिफाइन ओड डालेंगे और थोड़ा सा डालेंगे हम कसूरी मेति एक चुटकी डालेंगे नमक इन सारी चीजों को हम मिक्स कर लेंगे हातों से और गुंगुने पानी से इसको गूद लेंगे नॉर्माल आटे के तरह ही गूदना है यह बहुत ज्यादा टाइट मत करिए क्योंकि टाइट में आलू ब अब इनको गुंगुले पानी से हम गूद लेंगे अब पराठे बनाने के लिए हमारा आलू भी तैयार हो गया है और आता भी हमने गूद लिया है अब बनाएंगे हम पराठे अब हम सबसे पहले लोई तोड़ेंगे अब इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और जितना हमने आटा ले रखा इतना ही हम इसमें आलू भरेंगे बिल्कुल इक्वल भरेंगे अब पराठे हम बहुत मोटा नहीं बनाएंगे इतना मैंने बेल लिया है अब इसमें भरेंगे हम आलू यह देखिए आलू हम इतना भरेंगे बहुत भरा भरा पराठा बनाएंगे अगर हम आटा जादा लेंगे आलू कम लेंगे तो खाली आटे का ही टेस्ट आएगा मसाले का फ्रेवर कमाएगा और इस तरह से हम इसको करेंगे अचे करके इसको हम डबा देंगे और ऐसे सीधे में बेलन मत मारिये हरना मसाला बाहर निकल जाता है और धीरिए इसको गोल और प्रिश्चे-गोल बन जाते हैं और इसमें लगाएंगे थोड़ा सा हम सुखा आठा अब इसमें हमने थोड़ा आठा लगा लिया है अब इसको धीरे-धीरे बेलन की सायता से बेलेंगे और घुमाते हुए बेलेंगे एक दम बेलन नहीं चलाएंगे वरना मसाला हमारा सारब बाहर निकल यह देखिए अब इसको हम तवे में डाल देते हैं इसको भी से मिशी तरह बनाएंगे और हातों से तोड़ा कर लेंगे इस तरह चलाते रहिए और हलके हातों से बेलते रहिए मसाला चारों तरफ एक वान घुश जाएगा पलटते रहिए यह यह देखिए हमारा दूसरा पराठा भी तयान हो गया है चारों तरफ से दबाते वे इनको ऐसे प्रेस करते वे शेकिए अब इसको भी हम निकाल लेंगे इसी तरह हम सारे पराठे शेक लेंगे आज पराठे हम देशी घी में बना रहे हैं जिसका लिंक में कमेंट बॉक्स में डाल दूं अब इसको हम निकाल लेते हैं यह देखिए कितना क्रिश्पी पराठा हुआ है एक काट के आपको दिखाते हूं यह देखिए लाजवाब पराठे मारे बने हुए है अगर पराठे बनाने की रेसीवी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शियर सस्क्राइब करिएगा अ तो आपके पराठे भी परफेक्ट बनेंगे